तो ये हमारा जो वीडियो है, इसमें हम सेकेंड चैलेंज जो हमने पूछा था कि ऑर्डर जब ऐड हो जाएगा उसके ठीक बाद हमें शिपिंग को ऐड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप गौर फरमाइए कि मैं बोल रहा हूँ कि ऑर्डर होने के जस्ट बाद हमें शिपिंग करना है, उससे पहले नहीं करना है, उसके बाद ही करना है और उसके साथ साथ भी नहीं करना है। तो यहाँ पे सीक्वेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपको सीक्वेंस एक नोट मिल गया जिससे आप जान सकते हो कि कॉन्कैट मैप ही यहाँ पे यूज कर सकते हैं, मर्ज मैप नहीं यूज कर सकते, स्विच मैप नहीं कर सकते, एग्जॉस्ट मैप भी नहीं यूज कर सकते। स्विच मैप यूज करोगे तो पुराना ऑर्डर जो है वो कैंसिल हो जाएगा और नया ऑर्डर चालू हो जाएगा। एग्जॉस्ट मैप यूज करोगे तो पुराना ऑर्डर ही चलता रहेगा और शिपिंग फिर पुराने का ही ऐड होगा, ठीक है। तो हमें क्या करना है कि जो ऑर्डर कंप्लीट हो जाएगा पूरा का पूरा, उसके बाद ही मैं शिपिंग ऐड करूंगा, ये हमारा रिक्वायरमेंट है। तो यहाँ पे बेस्ट सूट कर रहा है कॉन्कैट मैप, ठीक है। तो शिपिंग इंफॉर्मेशन जो है वो ऐड होना चाहिए ऑर्डर के बाद। तो लेट्स ट्राई दैट. तो अभी मैं कॉन्कैट मैप यूज करके लिखूंगा, कॉन्कैट मैप। यहाँ पे हमें ऑर्डर ऑब्जेक्ट मिल रहा है, ठीक है। तो मैं अभी ये ऑर्डर ऑब्जेक्ट को शिपिंग को पास करूंगा। तो this dot add shipping call करेंगे और वहाँ पे ऑर्डर ऑब्जेक्ट पास करेंगे। अभी शिपिंग क्या रिटर्न करेगा, ऑर्डर ऑब्जेक्ट अगेन रिटर्न करेगा, उसके अंदर ऑर्डर की आईडी होगी। तो हम मैप ऑपरेटर यूज करके ऑर्डर आईडी यहाँ से रिटर्न करेंगे, ताकि हमें जो भी कॉल करेगा सबमिट ऑर्डर उसे हम ऑब्जर्वेबल ऑफ स्ट्रिंग रिटर्न करेंगे और ऑब्जर्वेबल स्ट्रिंग में बेसिकली ऑर्डर आईडी रिटर्न होगी, ठीक है। तो यहाँ आपने ये नोट किया कि जब कभी भी ऑर्डर सीक्वेंस इंपॉर्टेंट है तो हमें कॉन्कैट मैप यूज़ करना है। तो चलो एक सबमिट करते हैं डेस्क और फोर हंड्रेड डॉलर का, और देख लेते हैं ये कोड चल रहा है कि नहीं। तो अभी ऑर्डर लिस्ट पे जाएंगे तो देखो डेस्क एडेड हो गया, करेक्ट। तो अपना कोड चल रहा है, हमने फिक्स कर दिया ये प्रॉब्लम। और यहाँ याद रखो कि कभी भी अगर आपके प्रॉब्लम जब ऐसा आता है कि मुझे सॉल्यूशन में सीक्वेंस इंपॉर्टेंट है तो हमें कॉन्कैट मैप ही यूज़ करना होगा, ठीक है। तो ये रहा आपका सेकेंड चैलेंज का सॉल्यूशन। तो चलो चलते हैं, आपको तीसरा चैलेंज दिखाते हैं।